काल, आओ पहचानें। नीचे दिए गए चित्र पहचानिए। बचपन, युवा, बुढ़ापा, आओ जानें। तो आपने देखा कि उपर्युक्त चित्रों में पहला चित्र बीता हुआ बचपन दर्शा रहा है, दूसरे चित्र में युवा अवस्था दर्शाई जा रही है तथा तीसरे चित्र में आने वाला कल अर्थात बुढ़ापा दर्शाया गया है। कहने का तात्पर्य यह है कि ये सारे चित्र हमें समय बता रहे हैं। जिस शब्द से आपको ये पता चले कि ये काम हो चुका है या हो रहा है या फिर होने वाला है, तो वो शब्द काल, समय कहलाते हैं। अर्थात क्रिया के होने के समय को हम काल कहते हैं। आप पढ़ रहे हैं। आज आपने पढ़ा था, बीता हुआ कल। आप पढ़ेंगे, आने वाला कल। सोचें और बताएं, क्रिया का वह रूप क्या कहलाता है जिसमें काम के होने का समय पता लगे? काल कितने प्रकार के हैं? क्रिया के जिस रूप से ये पता लगे कि काम अभी चल रहा है, किस काल से है? हमने सीखा, क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का पता चले उसे काल, समय कहते हैं। काल अर्थात समय, काम, क्रिया के होने का समय बताते हैं। काल से क्रिया के बीते हुए कल, आने वाला कल या आज में होने का पता चलता है।